तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यार साल के एक आइकोनिक स्मार्टफोन की। दोस्तों आइकोनिक मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये स्मार्टफोन दोस्तों साल में केवल एक बार यहां पर ब्रांड जो है लॉन्च करता है एंड वो यार टॉप पर रहता है। मेन चीज़ यहाँ पर बात कर रहा हूँ मैं तीस हज़ार रुपये के सेगमेंट के स्मार्टफोन की। दोस्तों देखा है तो इस रेंज के अंदर मतलब फ़ोन काफ़ी ज़्यादा लॉन्च होते हैं एंड कई कई ब्रांड ऐसे भी हैं जो लोग यहाँ पर कई सारे फ़ोन को लॉन्च करते हैं, लेकिन आईक्यू केवल एक ऐसा ब्रांड है जो कि इस रेंज के अंदर यहाँ पर सिंगल स्मार्टफोन ही लॉन्च करता है एंड वो यार टॉप पर रहता है, क्योंकि हर एक क्रिएटर की जो लिस्ट होती है यहाँ पर जो है अंडर थर्टी थाउजेंड की लिस्ट, वहाँ पर ये अपनी जगह बना ही लेता है। क्योंकि यार ये काफ़ी गजब का स्मार्टफोन होता है आईक्यू की तरफ से। जैसे कि पिछली बार की अगर बात करते हैं दो हज़ार बाईस की, तो वहाँ पर iQOO Neo 6 जो है उन्होंने लॉन्च किया था, जो कि जिसने अपनी हर लिस्ट के अंदर, हर क्रिएटर की लिस्ट के अंदर जगह बना रखी है। एंड कई बार उसको मैंने भी हर उसको जब भी मैंने यहाँ पर वीडियो बनाया है तब उसको अपनी लिस्ट के अंदर ऐड किया है। तो देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन है यहाँ पर iQOO Neo 6 एंड काफ़ी ज़्यादा लोगों को यहाँ पर पसंद आया है, खास करके गेमिंग यूजर्स को। एंड जो मतलब एक तरीके से देखा है तो एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन था iQOO Neo 6 एंड साथ ही साथ इसका सक्सेसर दोस्तों बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाला है। इसका लॉन्च डेट कंफर्म हो चुका है, स्पेक्स वगैरह इसके कंफर्म हो चुके हैं, यहाँ पर क्या स्पेक्स होने वाले हैं एंड प्राइसिंग कितनी होने वाली है। तो फिलहाल के लिए इसके सक्सेसर होने वाला है, ये भी उसको काफ़ी ज़्यादा सक्सेस पाने वाला है मेरे ख्याल से, क्योंकि जिस जो तरीके इसके स्पेक्स वगैरह हैं एंड जो अपग्रेड हमको देखने को मिल रहा है iQOO Neo 6 से। तो आइए जानते हैं इसी वीडियो के अंदर यहाँ पर हम तीस हज़ार रुपये में मिलने वाले सबसे पावरफुल स्मार्टफोन की, जो कि इस बार एक नए चिपसेट के साथ देखने को मिलने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी तरीके। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों देखा है तो आईक्यू यार हमेशा क्या होता है कि जब भी तीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर फ़ोन लॉन्च करता है तो वो यार एक ऐसा स्मार्टफोन लेके आता है एंड जो अपग्रेड करता है वो एक चीज़ देखने लायक होती है यार कि मतलब काफ़ी अच्छा अपग्रेड किया। जैसे कि हम अगर पिछली बार से iQOO Neo 6 से कंपेयर करते हैं तो परफॉर्मेंस के लिहाज से देखा है तो हमें उसके अंदर स्नैपड्रैगन का 870 चिपसेट वहां पर देखने मिला था। एंड वही अगर आप यहाँ पर iQOO Neo 7 के अंदर देखेंगे तो इस बार आपको यहाँ पर जो है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8200 चिपसेट वहां पर आपको देखने मिल जाता है, यानी कि डायमेंसिटी बयासी सौ चिपसेट देखने मिलता है। एंड ये इंडिया का पहला स्मार्टफोन होगा जिसमें आपको ये चिपसेट देखने मिल रहा है, क्योंकि ये चिपसेट एक नया चिपसेट है जो कि जो है जो डायमेंसिटी यहाँ पर इक्यासी सौ है उसका सक्सेसर है। तो देखा है तो यार ये भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है एंड 870 से अगर आप कंपेयर करोगे तो यार काफ़ी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल देखने को मिलता है। बाकी अभी हम उसकी आगे बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अगर डिस्प्ले की, तो इसमें मिलता है आपको 6.7 इंच का E4 AMOLED panel जो कि फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलता है एंड 120 हर्ट्ज का आपको रिफ्रेश देखने को मिल जाता है।
थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का आपको टच सैम्पलिंग रेट यहाँ पर देखने को मिल जाता है एंड तेरह सौ निट्स की आपको यहाँ पर ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले देखा है तो यार पिछली बार के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर काम किया गया है, क्योंकि पिछली बार ई फोर एमोलेड पैनल वहाँ पर यूज़ किया गया था एंड यहाँ पर इस बार जो है आपको ई फाइव एमोलेड पैनल देखने मिल जाता है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा पैनल है। यहाँ पर कलर्स वगैरह आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छे देखने मिल जाते हैं एंड एमोलेड मिलता है, साथ ही आपको थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट देखने मिल जाता है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर होता है क्या है कि ये जो है आपकी गेमिंग में काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाला है एंड ओवरऑल जो डिस्प्ले है यार वो क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको मैं प्रोवाइड करने वाला है। तो पिछली बार के कंपैरिजन में देखा है तो यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा अपग्रेड यहाँ पर उन्होंने किया हुआ है। तो यही चीज़ यार खासियत होती है जिससे मैं बार बार बोलता हूँ यहाँ पर आईक्यू के लिए, तो कहीं ना कहीं यार ये आईक्यू यहाँ पर करके भी दिखाता है एंड अच्छा खासा अपग्रेड आपको प्रोवाइड करता है। बात करते हैं यहाँ पर परफॉर्मेंस को लेकर, तो इसमें मिलता है आपको डायमेंसिटी eight two double zero chipset यहाँ पर, जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है एंड ये इंडिया का पहला स्मार्टफोन है जो कि इसके साथ आपको देखने को मिलेगा। पिछली बार आपको यहाँ पर डायमेंसिटी एट सेवेंटी दिया गया था, जो कि इसके कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है यहाँ पर। एंड अगर दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एंटूटू स्कोर की, जिससे कि दोस्तों आपको यहाँ पर क्लियर हो सके आखिर कितना पावरफुल है यहाँ पर स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी से। तो अगर हम स्कोर की बात कर लेते हैं तो 870 के स्कोर की बात करें तो आपको सात लाख चालीस हज़ार प्लस आपको जो इसका एंटूटू स्कोर है वो देखने लिए मिलता है। एंड वहीं अगर बात करते हैं डायमेंसिटी इक्यासी सौ की, तो इसका जो एंटूटू स्कोर यहाँ पर है वो आठ लाख प्लस आपको देखने मिल जाता है। एंड वहीं अगर बात करते हैं डायमेंसिटी बयासी सौ की, तो इसका जो एंटूटू स्कोर है वो आठ लाख नब्बे हज़ार प्लस आपको देखने मिलता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा मतलब हमें यहाँ पर जो डिफरेंस है वो हमको देखने को मिल रहा है एट सेवेंटी के कंपेयर में, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आपको यहाँ पर गेमिंग का एक्सपीरियंस वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है एंड गेमिंग के लिए आपको यहाँ पर थ्री डी कूलिंग जो सिस्टम यहाँ पर देखने मिल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छी हो जाती है, आपको हीटिंग इशू यहाँ पर ना के बराबर देखने मिलने वाले हैं। एंड साथ ही तो आईक्यू भी यहाँ पर जो है गेमिंग व्यूअर्स को ज़्यादा टारगेट करता है, लेकिन मुझे ऐसा यहाँ पर कहीं से नहीं लगता यार, क्योंकि आईक्यू क्या है कि यार मैं मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूँ गेमिंग के लिए तो यहाँ पर करता ही करता है, लेकिन यार जो आईक्यू के फ़ोन्स होते हैं यहाँ पर तीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर, इनको मैं एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन बोल सकता हूँ। हालांकि मतलब इमेज क्वालिटी वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है अच्छी मतलब इमेज क्वालिटी ले पाते हैं, तो वो एक चीज़ देखने लायक हुआ थी। बाकी ये मतलब बैटरी में भी काफ़ी अच्छा काम करते हैं, यहाँ पर डिस्प्ले के अंदर भी काफ़ी अच्छा काम करते हैं, तो नो डाउट यार ये काफ़ी ज़्यादा मतलब एक तरीके से ऑलराउंडर इनको हम यहाँ पर बोल सकते हैं। बात करते हैं इसके अलावा हम कैमरा सेटअप को लेकर, तो आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का यहाँ पर प्राइमरी कैमरा देगा, बाकी के आपको दो दो मेगापिक्सल के आपको यूजुअली कैमरे मिल जाते हैं। हालांकि जब इतना कुछ दे रहा है तो उनको आप साइड में रखिए, मेन कैमरे पे फोकस कीजिए। एंड बात करते हैं अगर फ्रंट कैमरे की, तो आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। तो ओवरऑल यहाँ पर iQOO Neo 6 की जो हमने इमेज क्वालिटी वगैरह देखी थी, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा अच्छी इमेज यहाँ पर क्लिक करता था, एंड मे बी यहाँ पर ये इस बार भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करने वाला है। एंड वैसे ही प्रोसेसिंग आपको इमेज देखने को मिलने वाली है इस बार भी, तो और भी ज़्यादा यहाँ पर अच्छा होगा या फिर उससे थोड़ा सा और बेटर हो जाए यहाँ पर।
इसके अलावा अगर बात करते हैं बैटरी की, तो आपको पाँच हज़ार एमएच की बैटरी मिलने वाली है, साथ में 120 वॉट की आपको फास्ट चार्जिंग देखने मिल जाएगी, जो कि पिछली बार के कंपेरिजन में देखा है तो एक अच्छा अपग्रेड है। पिछली बार आपको केवल 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिली थी एंड इस बार 80 से बढ़कर 120 हो गई है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो iQOO यार हर जगह पर जो है अपग्रेड कर रहा है, इसलिए बार बार बोलता हूँ कि iQOO यार हमेशा तीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर यहाँ पर सिंगल स्मार्टफोन लॉन्च करता है, लेकिन वो हमेशा लो मतलब जो है टॉप पर रहता है। फिलहाल के लिए अगर देखा है तो आपको सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने मिलने वाला है। एंड इसके अलावा अगर बात करते हैं यहाँ पर इसके ओएस की, तो इस बार क्या क्या आपको यहाँ पर एंड्रॉइड में भी यहाँ पर ट्वेल्व देखने मिल सकता है। एंड क्योंकि जो भी अभी लीक्स वगैरह निकल के आए तो वहाँ पर ट्वेल्व भी बताया जा रहा है। एंड साथ ही तो मेरे ख्याल से अगर एंड्रॉइड थर्टीन मिल जाए तो और भी ज़्यादा बेटर होगा यहाँ पर। एंड साथ ही एक यूआई के लेकर मैं बात जरूर से बोलना चाहूँगा कि यूआई तो उतनी ज़्यादा मुझे मतलब पसंद नहीं आती है, बस एक यूआई का यूज़ हो सकता है इसको ना लेने का। बाकी अगर ओवरऑल अगर आप रियलमी वगैरह के स्मार्टफोन वगैरह यूज़ कर चुके हैं तो डेफिनेटली आपको ये भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। एंड अगर इसको साइड में करते हैं परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, बैटरी वगैरह पर फोकस करें तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन हो जाता है। साथ ही अगर इसके अलावा बात करें हम इसके लॉन्च की, कब तक इसका लॉन्च होने वाला है इंडिया के अंदर, तो ये सोलह फरवरी को फ़ोन जो है इंडिया में लॉन्च होने वाला है, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी सारे लोग यहाँ पर वेट कर रहे हैं एंड वेट करना भी चाहिए इसके लिए आपको। साथ ही साथ अगर देखा है तो ये जो है यहाँ पर रैम एंड स्टोरेज की बात करें तो आपको यहाँ पर यूएफएस 3.1 की स्टोरेज देखने को मिलने वाली है, जो कि लेटेस्ट स्टोरेज है। साथ ही L P D D R five RAM का सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखा है तो हर तरीके से परफॉर्मेंस में कोई भी कमी यहाँ पर नहीं की गई है। रीड राइटिंग की जो स्पीड है वो भी यार आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने मिलने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों फाइनली यार क्या प्राइसिंग इसकी रहने वाली है। दोस्तों प्राइसिंग अगर ले, लेकर देखें तो पिछली बार जो स्मार्टफोन उन्होंने लॉन्च किया था वो तीस हज़ार रुपये की प्राइस पर लॉन्च किया था। एंड मे बी जहां तक है दोस्तों ये स्मार्टफोन को भी ये लोग यहाँ पर तीस हज़ार रुपये के ऊपर नहीं जाने देंगे एंड उसी प्राइस पर इसको भी यहाँ पर लॉन्च करने वाले हैं। तो अगर आप डेफिनेटली मन बना रहे हो यार तीस हज़ार रुपये के अंदर किसी भी स्मार्टफोन को लेने का, डेफिनेटली यार ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। एंड देखा है तो यार तीस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज के अंदर यार काफ़ी ज़्यादा पावरफुल स्मार्टफोन आपको देखने मिल जाता है। साथ ही पावरफुल ही नहीं, यहाँ पर आपको डिस्प्ले भी अच्छा मिलेगा, यहाँ पर बैटरी भी अच्छी मिलेगी, साथ ही साथ यहाँ पर कैमरे भी आपको अच्छे दिनों मिल जाएंगे। हालांकि अगर इमेज प्रोसेसिंग अगर iQOO Neo 6 जैसे ही यहाँ पर कर दे तो और भी ज़्यादा यहाँ पर अच्छा होगा, फिर थोड़ी सी बेटर कर दे यार। तो मेरे ख्याल से क्योंकि अगर यहाँ पर कोई अगर कोई कमी थोड़ी सी कर देता है तो ये फ़ोन यार मतलब उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा यार, क्योंकि पिछली बार iQOO Neo 6 के अंदर जो इमेज प्रोसेसिंग थी वो यार इनकी काफ़ी हद तक अच्छी देखने को मिल रही थी, तो वो चीज़ यार देखने लायक हो जाती है। बाकी फिलहाल के लिए देखा है तो आप जरूर से मैं बोलूँगा वेट कीजिए इसके लिए, अगर आप तीस हज़ार रुपये तक का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं एंड अगर आप एक गेमिंग यूजर हैं, ठीक है ना। बाकी फ़ोन तो मैंने आपको बताया कि यार एक ऑलराउंडर मैं इसको बोल सकता हूँ, तो डेफिनेटली आप यहाँ पर इसे चेकआउट कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों ये थी यहाँ पर iQOO Neo 7 की यहाँ पर कहानी एंड मेरे ख्याल से जरूर से वेट कीजिए आप लोग। वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों, इन्फॉर्मेटिव लगाओ जरूर से यार लाइक करिएगा एंड कोई भी इससे स्मार्टफोन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा आपके तो जरूर से कमेंट में मैं पूछेगा, आपको रिप्लाई जरूर से मिल जाएगा। फिलहाल के लिए अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।